इन्डियन कार मार्केट में एक ऐसा ब्रैंड जिसका काफी क्रिडिबिलिटी है और हुन्डई ने फाइनली लांच कर दिया है हुन्डई और जो कि एक 5-seater sedan है जैसे की Grand I10 को रिप्लेस किया था Grand I10 News ने वैसी एकसेंट को रिप्लेस करेगी हुन्डई और जो की तीन फ्यूल वैरियंट में लांच हो रही है पेट्रोल डीजल एन सी एंजी इसके 12 वैरियंट लांच होने वाले हैं अल्मूस लांच हो चुके हैं जिसमें से 4 डीजल है साथ पेट्रोल और एक सी एंजी वै विद 84.15 BHP एन 113.7 Nm टॉर्क ये कार 5-year सर्विस कोस्ट के साथ आती है जिसका सर्विस कोस्ट है 2644 रुपीज और इसके सेकेंड जो वैरियंट है उसमें जो इंजन स्पेसिफिकेशन वो है 1197 CC के इंजन है और इसका जो मैक्समम पावर है वो है 81.86 BHP विद मैक्समम टॉ टॉर्क आफ 1116 Nm और इस कार का जो 5-year सर्विस कोस्ट है वो है 2644 रुपीज अब हम बात करेंगे पेट्रोल इंजन में ही पेट्रोल मतलब कार में ही थर्ड वैरियंट के बारे में जिसका जो इंजन है डिस्पेस्मेंट वो 998 CC का है और इसका जो मैक्सिमम पावर है वो है 98.63 BHP with a maximum torque of 175 Nm और इसका जो 5-year का सर्विस कोस्ट है वो है 2675 रुपीज अब हम बात करेंगे इसके डिजल वैरियंट के बारे में जिसमें आपको इंजन स्पेसिफिकेशन मिलता है 1186 CC with 84.15 BHP के maximum पावर के साथ आपको 11 11, sorry 113.7 Nm का टॉर्क मिलता है और इसका 5-year का सर्विस कोस्ट है 3897 रुपीज जो लास्ट वैरियंट है वो है CNG और इसका जो इंजन स्पेसिफिकेशन है वो है 1186 CC का और इसका जो मैक्सिमम पावर है वो है 21.86 BHP का वी दा मैक्सिमम टॉर्क आफ 116 Nm और इसका 5-year का जो स 44 रुपीज यह सारी गारिया आपको BS6 Norm के साथ मिलेगी अगर आफ सेफटी की बात करें तो आपको 2 airbag और anti-theft device मिलता है और पेट्रोल कार की बात करें तो इसका प्राइस होने वाला है पेट्रोल कार का 5.799 रुपीज तो 8.54 रुपीज मिंस आपको 5,69,000 रुपे से 8,04, आपको पेट्रोल वाली कार मिलती है वहीं पे अगर डीजल की बात करें तो 7,73,000 रुपीज से लेकर 9,12,000 रुपीज तक आपको इसका जो डीजल वैरिंट है वो प्राइस होगा और CNG का जो कार है उसका प्राइस है 7,28,000 रुपीज तो गाइस अगर आपको वीडियो में प्राइस होगा, वीजल डुपीज तो 6, Counselor 3, C, i C, i C, G, N, K, T, t, G, t, G, T, G, T, G, T, G, T, G, T, D, G, T, G, T, D, G, T, G, T, G, T, Z, G, T, G, T, G, T, G, T, G, T , …